नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे यूट्यूब चैनल पर। यदि आप हमारे चैनल पर पहली बार विजिट करें तो चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को अपने मित्रों के साथ में शेयर करें। और यदि आपको हमारे वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक ज़रूर करें। जैसा कि वर्धमान महावीर खुला विश्वविद्यालय यानी कि vmou के जून 2022 के एग्ज़ाम अभी चल रहे हैं और उन्हीं को लेकर हमने इंपॉर्टेंट प्रश्न की सीरीज अपने यूट्यूब चैनल पर चला रखी है और उनमें से न केवल आपको प्रश्न देखने को मिलेंगे बल्कि सीधे सीधे प्रश्न जो है उनसे आपको सीधे के सीधे प्रश्न आपको देखने को मिलेंगे। ये सिर्फ मैं नहीं कह रहा हूँ, मैंने पिछले बहुत से वीडियो अपलोड किए जिसमें विद्यार्थियों के ये जो है रिव्यू कमेंट सेक्शन में आपको देखने को मिल सकते हैं। तो चलिए बिना देर करते आज का paper code है PS-06, राजनीति विज्ञान का है, जिनका बी ए पार्ट थ्री यानी कि B.A.Final Year के स्टूडेंट हैं उनके लिए paper code PS-06। उनके लिए मैं छोटे वाले कम से कम 30-40 के पास आसपास इंपॉर्टेंट सवाल बताने वाला हूँ और उसके पश्चात जो बी पार्ट के हैं वो भी मैं आपको बताने वाला हूँ। तो चलिए बिना देरी करते हुए वीडियो की शुरुआत करते हैं। तो पहला है आदर्शवाद, तो आपको बताना है कि आदर्शवाद क्या होता है, इसकी परिभाषा आपको बतानी है। फिर गुट निरपेक्षता का सिद्धांत ये किसने दिया था ये आपको बताना है और इसको लेकर सबसे पहले इसकी स्थापना कब हुई थी वो भी आपको बताना है। तो ये 1961 के अंतर्गत नई दिल्ली में इसकी जो है स्थापना की गई थी और उस समय हमारे भारत के प्रधानमंत्री जी पंडित जवाहरलाल नेहरू जी थे। फिर है एक ध्रुवीयता व द्विध्रुवीयता, आपको बतानी कि क्या है एक ध्रुवीयता और द्विध्रुवीयता। एक ध्रुवीयता का मतलब है कि पूरा विश्व एक अंतर्राष्ट्रीय महा महाशक्ति के जो है वही एक है। और द्विध्रुवीय में आप देख सकते हैं कि जब सोवियत का विघटन हुआ उससे पूर्व की जो स्थिति थी वह विश्व द्विध्रुवीय शक्तियों में डिवाइडेड था, एक था अमेरिका और दूसरा था रूस। फिर है शक्ति संतुलन क्या है, आपको बताना है कि बैलेंस ऑफ पावर क्या है। शीत युद्ध, शीत युद्ध जो कि अमेरिका और रूस के बीच में चला था विचारधारा को लेकर, समाज समाजवाद और जो दूसरी थी पूंजीवाद को लेकर। तनाव शैथिल्य क्या होता है आपको बताना है, पुरातन एवं नव शीत युद्ध के मध्य अंत। फिर है खाड़ी संकट, खाड़ी संकट का मतलब है कि खाड़ी युद्ध जो हुआ था उस समय की बात है। आज थोड़ा आवाज़ ख़राब होने की वजह से आपको आवाज़ स्पष्ट नहीं आ रही, उसके लिए मैं माफ़ी चाहूँगा। फिर है बहुध्रुवीय अंतर्राष्ट्रीय राजनीति घटना, यानी कि क्या होती है घटना वो आपको बतानी है। यूरोप का एकीकरण उसको आपको डिफाइन करना है। पंचशील जो कि चाइना के साथ पंचशील समझौता हो गया था हमारा भारत का 1954 के आसपास। फिर है नव साम्राज्यवाद आपको बताना है किसे कहते हैं। यूएनओ के उद्देश्य क्या है, संयुक्त राष्ट्र संघ है उसके उद्देश्य क्या है, उसका उद्देश्य है पूरे विश्व में शांति व्यवस्था स्थापित करना और लोकतंत्र की स्थापना। जहाँ पर जिन कंट्री में लोकतंत्र नहीं है उसमें लोकतंत्र की स्थापना करने का ये इनके उद्देश्य है। और यूएन संयुक्त राष्ट्र संघ के मुख्य संगठनों के नाम लिखने हैं आपको बताना, जैसे मानवाधिकार है, सुरक्षा परिषद है और मुख्य संगठन में यूनेस्को है। ये सारे जो संगठन है आपको बताना है। डब्ल्यू एच ओ है। आर्थिक वैश्वीकरण क्या है आपको बताना है। आर्थिक वैश्वीकरण जो पूंजी का वैश्वीकरण हो रखा है वो आपको बताना है। वैश्वीकरण के नकारात्मक प्रभाव बताने हैं, क्या नकारात्मक प्रभाव है वैश्वीकरण से, क्या जो ऐसी नकारात्मक प्रभाव अपने देश पर देखने को मिले वो भी आपको लिखने हैं। सैन्य वैश्वीकरण क्या है वो भी आपको बताना है। जैसे कि जिस प्रकार से अभी आप देख सकते हैं कि हालिया में बहुत सारी कंट्रियाँ जो हैं युद्धाभ्यास करती हैं, वो एक तरह का सैन्य वैश्वीकरण है जो आपस में युद्धाभ्यास वगैरह किया जाता है। फिर है सार्क के बारे में बताना है, ये एक संगठन है और इसमें कौन कौन से सदस्य हैं ये आपको बताना है। इसकी स्थापना कब हुई थी, सार्क की स्थायी समिति उसके बारे में बताना है। सार्क के सदस्य राष्ट्र उनके नाम लिखने हैं आपको, सार्क के सदस्य कितने हैं और उन देशों के नाम लिखने हैं। फिलिस्तीन मुक्ति संगठन 1961 इसके बारे में आपको लिखना है। फिर है कैंप डेविड समझौता 1978, तेल कूटनीति क्या है, बेलफोर घोषणा 1965। इन सब के उत्तर कहाँ पे मिलेंगे ये भी मैं आपको बताने वाला हूँ। आपका सवाल यही रहता है कि सर प्रश्न बता दिए, इनके उत्तर हमें कहाँ मिलेंगे, तो ए पार्ट के सारे उत्तर कहाँ पे मिलेंगे वो भी मैं आपको बताने वाला हूँ। तो वीडियो को अंत तक देखना और अपने दोस्तों के साथ में शेयर करना मत भूलना। ईरान इराक संघर्ष में कोई तीन कारण, अंतर्राष्ट्रीय राजनीति के खाड़ी संकट का प्रभाव, खाड़ी संकट की प्रकृति और ग्लासनोस्त एवं पेरेस्ट्रोइका ये क्या है। ये नीति थी जिस समय आर्थिक मंदी चल रही थी उस दौरान रूस द्वारा अपनाई गई थी और उस समय जो रूस के राष्ट्रपति थे उनका भी नाम आपको लिखना है। स्वतंत्र देशों का राष्ट्रकुल वो आपको बताना है कि स्वतंत्र देशों का जो राष्ट्रकुल राष्ट्रकुल है वो आपको लिखना है, जो कि यूके के द्वारा बनाया गया था। फिर है मध्य एशिया गणराज्य, उसके बारे में लिखना है। बोल्शेविक क्रांति क्या है, बेनिलक्स क्या है, ये देशों का संगठन है बेनिलक्स, जिसमें बेल्जियम, नीदरलैंड, लग्जमबर्ग ये देश शामिल हैं। मार्शल योजना नाइनटीन अप्रोक्सीमेट 1940 ऐसा कुछ आसपास है, आप देख लें। नाटो, नाटो क्या है, अभी नाटो बहुत ही सुर्खियों में रहा था और अभी भी सुर्खियों में ही है। क्यों है? रूस अमेरिका, रूस जो है, रूस यूक्रेन युद्ध के कारण ये बहुत ही सुर्खियों में है। फिर है मैस्ट्रिच संधि के बारे में बताना है, किसके मध्य हुई थी और कब हुई थी। फिर है कॉमिन फॉर्म क्या है और उसके बारे में बताना है। एशियाई मैत्रीपूर्ण सम्मेलन, इसकी स्थापना कब हुई, कब हुआ। फिर है बोगोर सम्मेलन, आसियान, आसियान के अंतर्गत कौन से देश शामिल है और आसियान इस संगठन की स्थापना कब हुई आपको बताना है। एशिया के महत्वपूर्ण संगठनों के नाम लिखने हैं आपको। यहाँ पर एशिया नहीं है, यहाँ पर आसियान है, सॉरी एशिया यहाँ पर। फिर अटैक ऑन इंडियन पार्लियामेंट यानी भारतीय संसद पर हमला जो हुआ था उसके बारे में लिखना है आपको। राज्य प्रायोजित आतंकवाद क्या होता है वो बताना है। हमास क्या है, हमास एक आतंकवादी संगठन है। हमला अटैक क्या होता है और जो है छब्बीस ग्यारह का अटैक वो उसको बताना है। फिर साम्यवादी देशों के विघटन के तीन प्रमुख परिणाम बताने हैं। फिर ये दो पुस्तकें हैं, इनके आपको लेखक के नाम लिखने हैं। ये आपको ए पार्ट के सारे उत्तर आपको गूगल पर सीधा सर्च करते ही मिल जाएगा। ये मैं इसलिए बता रहा हूँ, वैसे मैं उत्तर इनके साथ में दे देता, लेकिन समय की मांग और बहुत सारे स्टूडेंटों के लगातार मैसेजेस आ रहे हैं कि सर हमारा पेपर कब अपलोड करोगे, हमारे महत्वपूर्ण प्रश्न आप कब तक बताओगे। तो उसको लेकर बहुत सारे और भी स्टूडेंट हैं, उनका भी paper code जो है उनको ये बताना है। फिर है बी पार्ट, मार्थ यथार्थवादी सिद्धांत, थर्ड वर्ल्ड वॉर की अवधारणा। फिर है उत्तर दक्षिण संवाद, नवशीतवाद, प्रादुर्भाव, तनाव शैथिल्य के कारण, गुट निरपेक्षता की प्रासंगिकता, 1990 के बाद क्षेत्रीय संगठनों की भूमिका, भारतीय विदेश नीति पर राष्ट्रीय आंदोलन के प्रभाव, आतंकवाद और यूएनओ उसके बारे में बताना है। सार्क के बारे में आपको बतानी है और सार्क में भारत की भूमिका क्या बताना है, उद्देश्य क्या है। सार्क मोस्ट है, इंपॉर्टेंट है, आपको पढ़ना है। सार्क की स्थापना से लेकर उसके उद्देश्य, उसमें सदस्य देश वगैरह। तो ये थे प्रश्न। और यदि आपको हमारा वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक करें और वीडियो को अपने दोस्तों के साथ में शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।